लास्ट क्लास में हम लोगों ने Atomic Radius के डिफरेंट टाइप्स देखे थे, covalent radius, metallic radius and van der Waals radius. जो मैंने लास्ट क्लास ओवर की थी उसमें ये बताया था कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में कौन सा वाला टॉपिक पढ़ेंगे। तो जो नेक्स्ट क्लास में हम लोग अभी टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है तुम लोगों का फैक्टर्स जिस पे आप लोगों का Atomic Radius क्या करता है, डिपेंड करता है करके, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, दो मिनट के अंदर ख़त्म भी हो जाएगा। एक बहुत ही कॉमन सा फैक्टर है, दैट कॉमन सा फैक्टर इज़ नोन एज आप लोगों का जेड इफेक्टिव। जेड इफेक्टिव के बारे में हम लोग ऑलरेडी जान चुके हैं क्या होता है करके। तो इतना तो हमारे दिमाग में छोटे से भेजे में ये बात कंफर्म है कि Z effective is what, it is a some type of net force, बराबर। अब इमेजिन करो जो आपका आखिरी इलेक्ट्रॉन है, why I am talking about the आखिरी इलेक्ट्रॉन, क्योंकि जो एटॉमिक साइज है वो तो आखिरी इलेक्ट्रॉन से डिसाइड होगा ना, इनर इलेक्ट्रॉन से तो ना डिसाइड होगा। तो आखिरी इलेक्ट्रॉन पे अगर ये नेट फोर्स ज़्यादा लग रहा है तो नेट फोर्स ज़्यादा लगने की वजह से वो जो आखिरी इलेक्ट्रॉन है उसको न्यूक्लियस अपनी तरफ खींचेगा, और अगर उस आखिरी इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस अपनी तरफ खींचेगा तो साइज डिक्रीज होगा। यानी कि इससे एक बात तुम लोगों के दिमाग में आनी चाहिए, वो ये कि अगर मान लेते हैं करके मैं ये तुमसे ये कहूँ कि आपने जेड इफेक्टिव करके, ठीक है, आपका बढ़ गया। So what is Z effective? It is a kind of net force experience by the last electron in atom, right. तो जेड इफेक्टिव अगर बढ़ रहा है तो आप लोगों का जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है उस लास्ट इलेक्ट्रॉन को जो फोर्स वो जो फील करेगा, वो फोर्स जो वो फील करेगा, वो फोर्स की फील भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर फोर्स की फील ज़्यादा होगी तो वो इनवर्ड यानी कि अंदर वाले डायरेक्शन में खिंचाएगा, इनवर्ड मूव होगा। और अगर वो इनवर्ड मूव होगा तो उसका जो साइज़ है या फिर जो रेडियस है वो घट जाएगा। तो इससे क्या समझ में आता है कि अगर आप जेड इफेक्टिव को बढ़ाओगे तो साइज़ आपका क्या हो जाएगा, घट जाएगा। So can I conclude that कि जेड इफेक्टिव का आपके साइज़ के साथ कैसा रिलेशनशिप चलता है, इनवर्स का रिलेशनशिप चलता है, ठीक है। जितना ज़्यादा जेड इफेक्टिव उतना छोटा क्या हो जाएगा आप लोगों का साइज़ हो जाएगा, या फिर जेड इफेक्टिव जितना कम साइज़ उतना ही ज़्यादा। ये हो गया पहला फैक्टर। अच्छा, अब आ जाते हैं दूसरे फैक्टर में। दूसरा फैक्टर बहुत ही से, मतलब सिंपल है, टेंथ में भी पढ़े हैं तुमने। वो दूसरा फैक्टर है नंबर ऑफ शेल्स। अगर मान लेते हैं नंबर ऑफ शेल्स वाला फैक्टर हम तब देखते हैं जब आपके एलिमेंट्स, अ, डिफरेंट ग्रुप में को इन्वॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। हम ये नंबर ऑफ शेल्स वाला कंसेप्ट कब अप्लाई करते हैं, जब आप लोग जिन स्पीशीज़ को कंपेयर कर रहे हो, ठीक है, जिन एटम्स को कंपेयर कर रहे हो, जिन एलिमेंट्स के एटम्स के, अ, कैटायन को कंपेयर कर रहे हो, एनायन को कंपेयर कर रहे हो, they belong to different groups, ठीक है। तो यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना करके, ये जो तुम्हारा कंसेप्ट है करके, बराबर, कि वहाँ पे जो नंबर ऑफ शेल्स है उससे क्या रिलेशनशिप है। तो ये नंबर ऑफ शेल्स वाला कंसेप्ट तभी अप्लाई करोगे कि वन कंपेयरिंग क्वांटिटीज, मतलब जिनको आप कंपेयर कर रहे हो वो कंपेयर होने वाली जो आपकी क्वांटिटीज़ हैं वो कंपेयर होने वाली क्वांटिटीज़ क्या होंगी, बिलोंग टू डिफरेंट ग्रुप, ठीक है। अच्छा, तो अब ये बात भी समझ में आ गई। अब खुद सोचो, ये आपको टेंथ में भी सिखाया गया होगा कि लेट्स इमेजिन आपके पास एक एटम है जिसके पास मान लेते हैं उसका कॉन्फ़िगरेशन let's say two comma three है, एक एटम बी है जिसका कॉन्फ़िगरेशन मान लेते हैं two comma eight comma three है, ये ऐसे। तो ऐसे में अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो यहाँ से मुझे स्ट्रक्चर के नाम पे क्या मिलेगा, पहले सेंटर में कहीं न्यूक्लियस होगा, सेंटर में न्यूक्लियस तो बी वाले के पास भी होगा, फिर उस ए के आजू बाजू में एक शेल होगा, ये इस तरीके से देखो ये आपका एक शेल हो गया करके, तो उसके पास भी एक शेल होगा, नो डाउट, ठीक है, दोनों के पास एक एक शेल है। लेकिन जो पहला वाला है उसके पास वो जो थ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो उसके एल शेल में मौजूद है, और वो जो तीन इलेक्ट्रॉन्स वाला जो शेल है ये उसका कैसा शेल है, आखिरी शेल है। ये पहला इलेक्ट्रॉन, ये दूसरा इलेक्ट्रॉन और ये तीसरा इलेक्ट्रॉन। इसके बाद उसके पास शेल्स हैं, but the those shells are empty, right, वो एम्प्टी हैं करके। तो उन एम्प्टी शेल्स में जहाँ इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं है, कोई नीड क्या है बताओ। तो अब आते हैं बी में, तो बी वाले के पास देखो खुद एक शेल है, ये मान लेते हैं उसके पास एक शेल है करके, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद अगेन उसके पास एक और शेल होगा, तो जो उसका पहला शेल है यानी कि के शेल, उस के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे। जो बी होगा वो कम्प्लीटली फिल्ड है, मतलब एल शेल कम्प्लीटली फिल्ड है, उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे। लेकिन आउटर मोस्ट शेल में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तीन इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे। लेकिन डिस्टेंस अगर आपको नापनी है तो आप कहाँ से कहाँ से नापोगे, लेट से ये न्यूक्लियस, ये आपने नापी डिस्टेंस। तो अभी तो कोई मतलब क्या बोलूँ उसमें करके कोई पगला या पगली भी बता सकता है करके कि सेंटर तो फिक्स है बट शेल्स कैसे होते जा रहे हैं, दूर दूर होते जा रहे हैं, यानी कि किसके पास जितने ज़्यादा नंबर ऑफ शेल्स होंगे उतना ज़्यादा उसका क्या होगा, Atomic Radius होगा करके, ठीक है। So we can simply say that कि जो आप लोगों के नंबर ऑफ शेल्स होते हैं वो नंबर ऑफ शेल्स आप लोगों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे किस पर्टिकुलर चीज़ के, Atomic Radius के करके। ये हो गया, ठीक है, या फिर कह सकते हो एटॉमिक साइज के। ये हो गया हमारा कंसेप्ट नंबर दो। और कोई ऐसा फैक्टर है क्या जिसपे ये डिपेंड करता है करके, तो हाँ एक तीसरा फैक्टर है सी। वो तीसरा फैक्टर क्या है, देखो अब जो बचे हुए तीन फैक्टर्स हैं, मतलब दो फैक्टर्स और हैं, ये बचे हुए दो फैक्टर्स बहुत ही सिंपल से हैं, कुछ भी इनमें ज़्यादा दिमाग लगाने लायक आ, सच चीज़ कुछ है नहीं, आ, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, उसको समझना है। पहला है बॉन्ड ऑर्डर। अब ये बॉन्ड ऑर्डर क्या होती है ये आप लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे, बट राइट now मैं इसको यहाँ पे लिख देती हूँ करके कि बॉन्ड ऑर्डर का मतलब होगा आप लोगों का नंबर ऑफ बॉन्ड्स, ठीक है। अच्छा, ऐसे ओ टू है, ओ टू में एक और ओ दूसरे ओ के बीच में बॉन्ड ऑर्डर कितनी है आप लोगों का, दो है, क्योंकि ओ टू में क्या होता है ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बनाता है।
तो बॉन्ड ऑर्डर, अब मान लेते हैं मेरे पास तीन मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, लेट्स से एक है ए और ए टू, लेट्स से एक है बी टू और लेट्स से मेरे पास एक है सी टू। ए टू में ए और ए इन दोनों के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा। जो बी टू होगा उसमें बी और बी इन दोनों के बीच में मान लेते हैं मैंने डबल बॉन्ड क्रिएट करवाया है। सी टू में सी और सी इनके बीच में मैंने लेट से ट्रिपल बॉन्ड कंसिडर किया है। जस्ट लाइक कि हैलोजन्स में सिंगल बॉन्ड होता है, ऑक्सीजन वालों में डबल बॉन्ड होता है और नाइट्रोजन वालों में ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो अभी यहाँ पे इसका यहाँ भी एक न्यूक्लियस होगा, राइट। अगर दो एटम्स आपके बीच में बॉन्ड बना रहे हैं तो बॉन्ड बनाने के लिए जो हम लोग ये रेडियस रेडियस निकालती है, बेसिकली ये रेडियस निकलता कहाँ से, आप इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस कैलकुलेट करते हो। What do you mean by inter nuclear distance? दो आपके जो बॉन्डेड एटम्स हैं, अगर मैं कोवैलेंट की बात करूँ तो, तो उनके जो न्यूक्लियस होते हैं उन न्यूक्लियस के बीच का, उनके सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस होता है वही होता है। तो इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस यानी कि क्या, आप लोगों की bond length is equivalent to bond length, ये ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, इक्विवेलेंट का साइन है, is equivalent to bond length, वही आपका बॉन्ड लेंथ है। तो अब यहाँ पे देखो जो बॉन्ड बना है यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन शेयर्ड हैं, दो। यहाँ पे जो बॉन्ड बना है यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन शेयर्ड हैं आपके, चार। यहाँ जो बॉन्ड बना है कितने इलेक्ट्रॉन शेयर्ड हैं आपके, छः। अब इमेजिन करते हैं कि बेसिकली जब हमने कोवैलेंट बॉन्ड पढ़ना सीखा था तो उस वक्त हमने क्या बोला था, या फिर जब मेटालिक बॉन्ड पढ़ना सीखा था क्या बोला था कि वहाँ पे जो न्यूक्लियस होता है उन न्यूक्लियस के बीच में रिपल्शन होता है, और जब कोवैलेंट बॉन्ड बनता है वो लोग आपस में ओवरलैप करते हैं, तो जिस जगह पे वो जो जगह ओवरलैप होती है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं। वो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पूरी कोशिश करते हैं कि न्यूक्लियस के आपस के रिपल्शन को वो क्या कर सके, मिनिमाइज कर सके, है ना। मतलब जो एक इलेक्ट्रॉन है वो कोशिश करेगा कि न्यूक्लियस के मैं रिपल्शन को मिनिमाइज कर सकूँ। कैसे मिनिमाइज करके, खुद न्यूक्लियस के साथ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अप्लाई करवा कर। तो सिमिलरली अभी तुम सोच सोचो कि जस्ट ए टू नामक एक मॉलिक्यूल बना है उसमें भी ओवरलैपिंग हो रही है, बी टू में भी ओवरलैपिंग है, सी टू में भी ओवरलैपिंग है, बट द डिफरेंस is कि in case of A two there is overlapping, जो ओवरलैपिंग है वहाँ पे दो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। In case of B there are four shared electrons, in case of C there are six shared electron. तो कॉमन सेंस से थोड़ा सा लॉजिक अप्लाई करो कि जैसे जैसे शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बढ़ेगी, ठीक है, तो वो जो आप लोगों का इंटरन्यूक्लियर जो रिपल्शन है, ठीक है, अगर मैं शेयर्ड इलेक्ट्रॉन की क्वांटिटी इंक्रीज कर दूँ तो इससे क्या समझ में आएगा, इससे ये समझ में आएगा कि जो वो आप लोगों का न्यूक्लियस, बिटवीन न्यूक्लियस, जो न्यूक्लियस के बीच का जो रिपल्शन है, बिटवीन न्यूक्लियस का जो रिपल्शन है, वो रिपल्शन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर बिटवीन न्यूक्लियस आप लोगों का रिपल्शन बढ़ गया है, सॉरी आपका क्या हो जाएगा, घट जाएगा। क्यों घट जाएगा? क्योंकि आपका जो न्यू का इलेक्ट्रॉन्स है जो शेयर्ड हुआ है वो पूरी कोशिश करेगा, किस बारे में पूरी कोशिश करेगा कि क्या कर सके वो पूरी तरीके से आपके उस फोर्स ऑफ रिपल्शन को वो क्या कर सके करके मिनिमाइज कर सके करके, है ना। तो आप यहाँ पे रिपल्शन बढ़ गया, सॉरी क्या बोले जा रही हूँ मैं, रिपल्शन वहाँ पे घट गया। अब अगर रिपल्शन घट रहा है तो इसका मतलब क्या है कि अट्रैक्शन बढ़ रहा होगा, और अगर अट्रैक्शन बढ़ रहा है तो इसका मतलब क्या हो रहा होगा कि डिस्टेंस आप लोगों का क्या होता जा रहा होगा, छोटा होता जा रहेगा। यानी कि तुम ये कह सकते हो कि आपका जो ये, अ, बॉन्ड ऑर्डर होता है, ठीक है, जिसको मैं मल्टीप्लिसिटी भी कह सकती हूँ, ये जो तुम्हारा बॉन्ड ऑर्डर है या ऑब्लिक में जो ये मल्टीप्लिसिटी है, इसका क्या रिलेशनशिप है। अगर आप बॉन्ड ऑर्डर बढ़ाओगे तो साइज़ घटेगा, यानी कि इसका एटॉमिक साइज़, यानी कि जो भी तुम्हारा रेडियस कहो या एटॉमिक साइज़ कहो, उसके साथ कैसा रिलेशनशिप चलता है, इनवर्स का रिलेशनशिप चलता है, बराबर। ये इस तरीके से हम लोगों ने ये एक तीसरा कंसेप्ट बनाया। चौथा कंसेप्ट बहुत ही सिंपल सा है, बट, uh, वो जो चौथा कंसेप्ट है वो सिर्फ और सिर्फ मेटालिक, uh, मेटल्स मतलब मेटालिक एलिमेंट्स के लिए ही वैलिड है, वो और किसी के लिए वैलिड है ही नहीं। दैट चौथा, uh, जो कंसेप्ट है, आप ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री में जब आओगे तब आप उसको सीखोगे, वो ये है कि जो डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के मेटल्स होते हैं, उन मेटल्स की जो क्रिस्टल, अ, जो स्ट्रक्चर होता है वो सबका सेम नहीं होता। जैसे, अ, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप पढ़ोगे किसी का एफ सी सी होता है, किसी का बी सी सी होता है, किसी का सिंपल क्यूबिक होता है, है ना। तो जब आपका ये सॉलिड स्टेट के अकॉर्डिंग जब आपके मेटल्स के स्ट्रक्चर्स बदलते हैं तो आपकी Atomic Radius भी बदल जाती है। तो यानी कि एक चौथा फैक्टर हो सकता है, वो चौथा फैक्टर है आप लोगों का कि मेटल्स क्या और भी मेटल्स का कब इन सॉलिड स्टेट, ठीक है। जब आप उसको सॉलिड स्टेट में पढ़ोगे तब ये चीज़ ज़्यादा अच्छे से समझेगी, metals in case of solid state, तब ये वाली चीज़ आप लोगों का क्या होगी करके वेरी करेगी। इस पर मैं कोई रूल नहीं बना सकती कि देखो यार इसका रूल ऐसा है, इसका रूल ऐसा है, इसका रूल ऐसा है, क्योंकि वो चीज़ जब आप ट्वेल्थ के सॉलिड स्टेट में पढ़ोगे तब आपको समझेगा अच्छा करके ऐसा, तो वो उस वक्त के लिए छोड़ दो। तो ये टोटल चार फैक्टर्स हो गए। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक में। नेक्स्ट टॉपिक अब हम लोगों का क्या है, अब हमको नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है वेरिएशन। हमने रूल्स बनाए कि आखिर कौन-कौन से फैक्टर्स की वजह से आप लोगों का एटॉमिक साइज घट रहा है, एटॉमिक साइज बढ़ रहा है, वगैरह वगैरह वगैरह। अब हमें पीरियोडिक टेबल में उसका ट्रेंड स्टडी करना है, यानी कि लेफ्ट टू राइट जाते वक्त उसके प्रॉपर्टीज़ में क्या बदलाव आता है, टॉप टू बॉटम आते वक्त उसकी प्रॉपर्टीज़ में क्या बदलाव आता है, वो वाली चीज़ कैसा हमको अभी पढ़नी है। तो पीरियोडिक टेबल में देखो दो ही पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहली पॉसिबिलिटी तो तुम लोगों ने भी पढ़ी है, दूसरी भी तुमने पढ़ी है बचपन में ही। पहली पॉसिबिलिटी आपकी सिंपल सी बस इतनी सी है करके कि या तो आपका वेरिएशन ग्रुप में होगा या तो आपका वेरिएशन आपका पीरियड में होगा।
डायगोनली या किसी दूसरे जिगजैग मैनर में एलिमेंट्स के जो एटम है उनके साइज़ के साथ उसका कैसा वेरिएशन चलता है वो तो हमको पढ़ना ही नहीं है, वो तो हम पढ़ ही नहीं रहे हैं, तो क्यों उसमें भी फालतू अपना दिमाग ख़राब करना। ग्रुप का हिसाब किताब देखो बहुत ही सिंपल सा है करके, उसमें भी जाएँगे, पहले पीरियड को ख़त्म करेंगे, लेकिन लेकिन जितना टेंथ में पढ़े उसके बेसिस पे कि जब हम लोग टॉप टू बॉटम जाते हैं, ठीक है, जब हमारा जो मूवमेंट होता है, जब हमारा मूवमेंट टॉप टू बॉटम होता है, तो टॉप टू बॉटम वाले मूवमेंट में सबसे पहला दिमाग याद रखना, जो आपके नंबर ऑफ शेल्स होते हैं, ये नंबर ऑफ शेल्स की जो क्वांटिटी होती है वो करके क्या होती है, इंक्रीज। एंड अभी अभी जब मैंने ऊपर फैक्टर्स पढ़ाए थे उसमें ये वाला पॉइंट डाला है करके कि अगर आपका नंबर ऑफ शेल्स बढ़ेगा तो डेफिनेटली उसके साथ साथ आप लोगों का जो एटॉमिक साइज है वो एटॉमिक साइज भी आप लोगों का क्या हो जाएगा करके इंक्रीज हो जाएगा। तो इसका मतलब जब हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो हम लोगों का साइज क्या होता है, इंक्रीज होता है, ठीक है। पीरियड में आते हैं, जनरली हमने ये चीज़ ऑब्जर्व की है कि जब हम लोग पीरियड में आप लोगों का लेफ्ट टू राइट वाला मूवमेंट करते हैं तो लेफ्ट टू राइट वाला मूवमेंट करते वक्त आप लोगों का क्या हो जाएगा, एन की जो वैल्यू है, अब एन मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ शेल्स, बराबर। तो ये जो एन की वैल्यू है, ये नंबर ऑफ शेल्स आपका कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है, यानी कि you can not से कि नंबर ऑफ शेल्स हो रहे हैं, है ना।
आपके क्या हो रहे हैं?
लेकिन, लेकिन अब यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना कि आपका जो लास्ट शेल होता है उस लास्ट शेल में आप जैसे जैसे एक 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 एलिमेंट आगे जाते हो, एक इलेक्ट्रॉन ऐड होता है और साथ ही साथ में आपका जो न्यूक्लियस होता है उस न्यूक्लियस में आप लोगों का क्या होता है, एक, अ, प्रोटॉन ऐड होता है, ठीक है। अच्छा, अब देखो जब हम लोग इसकी बात कर रहे हैं फिलहाल, I am talking about second period, I am talking about third period, not about four five six seven और फर्स्ट। तो ये जो आपका सेकेंड पीरियड है और जो आपका थर्ड पीरियड होता है, इसमें होता कैसा है, आप जब इलेक्ट्रॉन देते हो, लेट्स से मैं कार्बन की बात करूँ, तुम क्या कहोगे इसके कॉन्फ़िगरेशन को, one S two, two S two, two P three, right, या फिर ऑक्सीजन को one S two, two S two, two P four, या कुछ भी बोलो, टू पी तो वर्ड आ रहा है, टू पी छोड़ो पी तो आ रहा है, यानी कि आपका जो एक इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है वो इलेक्ट्रॉन आपका कहाँ पे ऐड हो रहा है, पी नामक सबशेल में ऐड हो रहा है। अब जैसे कि तुमको पता है कि हम लोगों ने एक टॉपिक पढ़ा था शील्डिंग इफेक्ट, सबसे अच्छी शील्डिंग, ठीक है, जो करते हैं वो कौन होते हैं, एस होते हैं, पी होते हैं, और पुअर में डी और एफ आते हैं। तो जब तुम लेफ्ट टू राइट जाते हो तो लेफ्ट टू राइट जाने से आप लोगों का जो जेड इफेक्टिव है वो जेड इफेक्टिव क्या होता है, इंक्रीज होता है। जेड इफेक्टिव इंक्रीज होता है तो देयरफॉर वहाँ पे आपका अट्रैक्शन इंक्रीज होता है, और अट्रैक्शन इंक्रीज होता है तो देयरफॉर वहाँ पे आपका साइज क्या होता है, डिक्रीज। यानी कि लेफ्ट टू राइट जाने पे आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको साइज में डिक्रीमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन, लेकिन अब लेकिन क्या आ गया यहाँ पे, तो उस लेकिन को यहाँ समझते हैं, ये अपने कंटिन्यू नोट्स में रखना। I am talking about the elements of, uh, second period. क्या क्या होते हैं सेकेंड पीरियड में आप लोगों का, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon.
अब ये मेरे एलिमेंट्स हैं आपके पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जाने पे। हम लोगों की एक्सपेक्टेशन देखो कैसी रहती है, हम लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं, हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका जो लिथियम है वो छोटा होगा बेरिलियम से, और सॉरी आप लोगों का सबसे बड़ा कौन होगा, लिथियम होगा, फिर बोरॉन छोटा, फिर उसके बाद ये इस तरीके का ऑर्डर मेरा एक्सपेक्ट रहता है कि जितना आप लेफ्ट टू राइट जाओगे आपको उतना ही छोटा साइज मिलेगा। बट रियलिटी ऐसी नहीं होती, रियलिटी ऐसी बिल्कुल नहीं है। रियलिटी में होता ये है कि बेसिकली जिस नियॉन को आप सबसे छोटा मानने की कोशिश कर रहे थे करके कि नियॉन मेरा सबसे छोटा होगा, सबसे छोटा होगा, रियलिटी में सबसे छोटा नहीं होता है, बल्कि वो आप लोगों के फ्लोरीन, कार्बन इनके कंपेयर में क्या हो जाता है करके उसका साइज बढ़ जाता है। नियॉन का साइज बड़ा होता है, ठीक है, नियॉन का साइज क्या हो जाता है, बल्कि बढ़ जाता है। ये देखो, ये यहाँ पे एक्सेप्शन याद रखना है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नियॉन का साइज क्या होगा करके घटना चाहिए, बट नियॉन का साइज नहीं घटना। तो इस क्या ये एक्सेप्शन है? हाँ ये एक्सेप्शन है, बट हर एक्सेप्शन का अपने पास एक जवाब है। कैसे जवाब है हम लोगों के पास? वो इसलिए क्योंकि हम लोगों के पास रिजल्ट्स रहते हैं, या ऐसा नहीं होता है जैसे कि मैथ्स होता है। मैथ्स में आप क्या करते हो, पहले कुछ डिराइव करते हो, फिर उस डिराइव की हुई चीज़ों के बेसिस पे आपके पास नए नए क्वेश्चंस क्रिएट होते हैं। बेसिकली केमिस्ट्री में उल्टा होता है, क्वेश्चन आपके पास पहले आ जाता है और फिर उसका आंसर का जवाब हम लोग ढूंढते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, आखिर ऐसा क्यों हुआ। जस्ट लाइक फॉरेंसिक डॉक्टर्स, अगर एक मान लेते किसी जगह पे पर्टिकुलर जगह पे कोई क्राइम हो गया, ठीक है, तो वो लोग क्या करते हैं, जो वहाँ पे बची कुची चीज़ें हैं जो वहाँ पे दिख रही हैं उसके बेसिस पे थियरी डेवलप करते हैं। तो वैसे ही हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि नियॉन का साइज सबसे छोटा आना चाहिए, बट हमने देखा कि नियॉन का साइज तो बड़ा आ रहा है। तो what is the reason behind this, हमें वो ढूंढना है। तो हम देखते हैं कि कौन सा सबसे बेस्ट रीजन या सबसे बेस्ट जस्टिफिकेशन हम प्रोवाइड कर सकते हैं इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए दैट वी आर प्रोवाइडिंग. तो आखिर नियॉन का साइज बड़ा क्यों है? द रीजन, नियॉन आप लोगों के पास एक इनर्ट गैस है, और अगर नियॉन आप लोगों के पास एक इनर्ट गैस है तो तुम तो जानते हो कि इनर्ट गैस में क्या होगा, वहाँ पे एग्जिस्ट करता है कौन सा वाला फोर्स, वेंडरवॉल फोर्स। और अगर वहाँ पे एक वेंडरवॉल का फोर्स एग्जिस्ट करता है तो ऑब्वियस है कि वेंडरवॉल फोर्स में जो होता है वो आप लोगों का सबसे वीकेस्ट फोर्स है, और अगर वो वहाँ का सबसे वीकेस्ट फोर्स है अमंग मेटालिक एंड कोवैलेंट, तो ऑब्वियस है कि वहाँ पे जो बॉन्ड लेंथ होगी, वो बॉन्ड लेंथ यानी कि इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस, वो बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी आपकी, इंक्रीज हो जाएगी। और अगर बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो रही है तो ऑटोमेटिकली आप लोगों का जो रेडियस है वो भी क्या होगा, increase, because radius is nothing but divide by two of what bond length. तो ये जो बाकी के लोग हैं ना, ये आपके कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इन ये इनर्ट नहीं है, ठीक है, ये इनर्ट नहीं है। इनमें कौन सा है, इनमें कोवैलेंट रेडियस लग रहा है ना, जिसमें बल्कि ओवरलैपिंग होती है, ठीक है, जिसमें बल्कि ओवरलैपिंग होती है, तो ये इसीलिए आपका जो नियॉन है उसका बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा।
बट अब इसमें लोग ना एक नियम बना लेते हैं। नियम क्या बना लेते हैं? देखो उनका नियम ना कुछ इस प्रकार से चलता है। अब जैसे नियम, इसको अच्छे से नोट्स कॉपी में लिखना, जैसे उन लोग बोलते हैं अगर मैं फर्स्ट पीरियड की बात करूँ तो फर्स्ट पीरियड में मात्र दो एलिमेंट है, आपका शॉर्टेस्ट पीरियड है, हाइड्रोजन एंड हीलियम। अब मैं अगर हाइड्रोजन और हीलियम के वर्सेस बातचीत करूँ तो वो उनको लगता है कि किसका साइज बड़ा होना चाहिए, हाइड्रोजन का, बट नहीं, helium is also an inert gas, so therefore helium का साइज ज़्यादा बड़ा हो जाएगा due to van der Waals radius. ये एक बात सही है। जो आपका लिथियम है, लिथियम और बिटवीन नियॉन कौन से पीरियड में है ये लोग, सेकेंड पीरियड में है करके, इसमें भी नियॉन का साइज बड़ा होगा। थर्ड पीरियड में आ जाओ, सोडियम वर्सेस कौन सा है, आर्गन, उसमें भी आर्गन का साइज बड़ा होगा। लेकिन अब आता है सोडियम के नीचे पोटेशियम, पोटेशियम के नीचे रुबिडियम, आर्गन के नीचे क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन के नीचे जेनॉन। साइज बड़ा हो जाता है पोटेशियम का, साइज बड़ा हो जाता है रुबिडियम का करके, ये इस तरीके से। तो यानी कि तुम एक नियम मत बनाओ कि देखो ऐसा ऐसा ही होता होगा करके आप लोगों का, बट उस चीज़ को समझो कि आखिर ये वाली चीज़ जो है हमको याद रखनी है करके। हर चीज़ का आपको रीज़न, ठीक है, नहीं दिया जा सकता, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको समझाने के अभी आपके दिमाग के लेवल की वो चीज़ बाहर की है, दिमाग के लेवल यानी कि जो सिलेबस हम पढ़ रहे हैं उसके बियॉन्ड जाती हैं, बट अगर कोई फैक्ट्स तुम्हारे सामने दिए गए हैं करके तो तुम्हें वो चीज़ कैसा करके पढ़नी चाहिए। तो ये दोनों देखो तुम्हारे एक आ गए अच्छे एक इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में करके, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद अब इसका रीज़न समझ लेते हैं। एक बात शॉर्ट में बता रही हूँ, तुम लोग शॉर्ट में लिख भी लेना इस चीज़ को, रीज़न इसका क्या है करके। अब जो पोटेशियम है, पोटेशियम में 19 प्रोटॉन होते हैं और 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं, बराबर, यानी कि पोटेशियम जो रहता है करके, ठीक है, उस पोटेशियम में जो 19 प्रोटॉन है उनको उसके क्या करते हैं वैलेंस, अच्छा उसके आज एक बात और छूट गई मेरे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। अब ये पोटेशियम तो आपका अल्कली मेटल है तो उसमें मात्र एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। सोचो, यानी कि 19 प्रोटॉन मिलकर, भले ही चाहे फोर्स कितना भी रहे, कम रहे ज़्यादा रहे, वो सब नहीं, 19 भले ही आप लोगों का वहाँ पे रहे, 19 प्रोटॉन मिलके उस मात्र एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं करके कूलम्बिक फोर्स लगाते हैं करके, ठीक है। तो यानी कि बेचारा एक आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन पोटेशियम का इतने सारे प्रोटॉन्स का क्या करता है, कूलम्बिक फोर्स बेचारा झेलता है। अब आती है क्रिप्टन की, तो क्रिप्टन में क्या होता है, आप लोगों के पास 36 प्रोटॉन्स होते हैं एंड आपके पास 28 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ऑल ओवर। और अगर उसमें मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बातचीत करूँ तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन की संख्या 8 हो जाती है, यानी कि जो 36 प्रोटॉन है दैट इज 36 करके, ठीक है, वो थर्टी सिक्स बेचारे आपके प्रोटॉन्स को फोर्स लगानी पड़ती है आपके किस पे, आठ इलेक्ट्रॉन्स पे। तो तुमको लगेगा ऊपर है तो उसमें क्या दिक्कत है, नाइनटीन को जब एक लगा सकता है तो थर्टी सिक्स के एट को नहीं लगा सकते। तो तुम खुद सोचो नाइनटीन प्रोटॉन एक पे लगा रहे, थर्टी सिक्स एट पे लगा रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि यहाँ पे जो कोलम्बिक फोर्स रहेगा वो कोलम्बिक फोर्स आप लोगों का क्या रहेगा, डोमिनेटिंग रहेगा करके। अच्छा, इसके अलावा एक लॉजिक और है, इसके अलावा वो लॉजिक का भी जैसे हम लोग आगे पढ़ेंगे शील्डिंग इफेक्ट के क्वेश्चन तभी वाला देखेंगे करके, लेकिन ये एक लॉजिक है कि कोलम्बिक फोर्स यहाँ पे क्या रहेगा आपका, ग्रेटर रहेगा ऊपर वाले केस में। तो अब अच्छा सॉरी ये नीचे वाले केस में आपका ये कोलम्बिक फोर्स क्या हो जाएगा करके आप लोगों का आ, कम हो जाएगा करके, है ना, कोलम्बिक, क्योंकि थर्टी सिक्स प्रोटॉन आपके ट्वेंटी एट इलेक्ट्रॉन्स पे उतने अच्छे से फोर्स नहीं लगा पाएंगे, उनका फोर्स जो रहेगा वो कमज़ोर रहेगा। तो हम ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं करके कि वो आपका, हमारी एक्सपेक्टेशन ऐसी होती है कि आपका जो एक्सपेक्टेशन है वो हमारी इस प्रकार से चलती है कि आपका जो पोटेशियम है उसका साइज छोटा होना चाहिए था और क्रिप्टन का आपका साइज क्या होना चाहिए था करके बड़ा होना चाहिए था, ठीक है, वही है इस तरीके से। और बस ऊपर ये भी हमको दिख रहा है करके कि यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक ही है और एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन को पकड़ना है और नीचे तो आठ आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन को पकड़ना है। सो देयरफॉर ये आप लोग के मन में डाउट आता है कि अच्छा ठीक है करके, तो हम इस ऑप्शन में टिक मार देते हैं करके कि के आपका छोटा हैगा और आप लोगों का क्रिप्टन बढ़ाएगा, बट रियलिटी ऐसी नहीं है करके, ठीक है। और लेकिन इस चीज़ को आप ऐसा मत देखो करके, ये चीज़ ऐसी है करके कि हम लोगों ने शील्डिंग एक इफ़ेक्ट होता है, शील्डिंग इफ़ेक्ट को हम लोगों ने पढ़ा है, उस शील्डिंग इफेक्ट के बेसिस पे ये चीज़ काम कर रही है करके। तो जब भी अभी मैं अभी आगे में तुम लोगों को समझाऊंगी शील्डिंग इफेक्ट के कुछ क्वेश्चंस, तो उन क्वेश्चंस को तुम इसमें फिर अप्लाई करके देखना, तब बन जाएगा करके, ठीक है। क्योंकि जो के के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं ये जो है ना मोर शील्डेड है, ठीक है, मैं अभी बता देती हूँ, ये इनके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है मोर शील्डेड है। शील्डेड मतलब इसके आजू बाजू सोचो सब लोग एकदम शील्ड लेके खड़े हुए हैं कि नहीं फोर्स नहीं जाएगा पोटेशियम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन तक। लेकिन जो आपका क्रिप्टन है, ठीक है, क्रिप्टन कौन से पीरियड का है, ये जो क्रिप्टन है ये आप लोगों का, या फिर जो जेनॉन है ये कौन से पीरियड के हैं, ये आप लोगों के फोर्थ या फिर फिफ्थ पीरियड के हैं। और फोर्थ या फिर फिफ्थ पीरियड में डी इलेक्ट्रॉन्स की एंट्री हो जाती है और डी इलेक्ट्रॉन्स का शील्डिंग इफेक्ट पुअर है। और अगर इनका शील्डिंग इफेक्ट पुअर है तो पुअर शील्डिंग इफेक्ट की वजह से बोलो क्या होगा, पुअर शील्डिंग इफेक्ट की वजह से जो फोर्स उस क्रिप्टन तक नहीं पहुंचनी चाहिए थी, 36 प्रोटॉन की जो फोर्स है वो फोर्स आपकी पहुंच जाएगी, फोर्स रीच कर जाएगी। और अगर फोर्स रीच कर गई तो आपका साइज क्या हो जाएगा बोलो, डिक्रीज। और वही उस केस में पोटेशियम के केस में डी इलेक्ट्रॉन नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि डी इलेक्ट्रॉन कहाँ से शुरू होते हैं, कैल्शियम के बाद, और आपका जो पोटेशियम है तो कैल्शियम से पहले ही है ना। तो ऐसे केस में वो क्या हो जाता है करके आप लोगों का गलती से भी शील्डिंग उस तक हो जा, अच्छे से हो जाती है, और अच्छे से शील्डिंग होने की वजह से वो काफ़ी प्रोटेक्टेड फील करता है। बस ये इकलौता एक्सेप्शन है जो तुम्हें थोड़ा सा अपने दिमाग में याद रखना है। अच्छा, अब आ जाते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे।
क्या था ये नेक्स्ट पॉइंट? ये चल रहा था हमारा फर्स्ट पीरियड की बनी, रुको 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 रुको, हाँ पीरियड की बातचीत चल रही थी। अब नेक्स्ट नोट्स बना लो अपने, ग्रुप की बातचीत में आ जाता है। ग्रुप का तो देखो सीधा सिंपल सा फंडा है कि टॉप टू बॉटम जाओगे, नंबर ऑफ शेल बढ़ेंगे, तो देयरफॉर वहाँ पे, अ, दूर दूर होता जाएगा और दूर दूर होता जाएगा तो धीरे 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 उसका क्या होता जाएगा, डिस्टेंस भी बढ़ता जाएगा करके, ठीक है। जैसे कि अगर मैं एक्सपेक्ट करूँ करके कि आपका जो लिथियम है, सोडियम है करके, आपका पोटेशियम है, रूबिडियम है, सीशियम है और फ्रांसीशियम है, ये आप लोगों के पास चीज़ें हैं। तो इसमें सबसे ज़्यादा साइज हम किसका एक्सपेक्ट करेंगे, ऑब्वियसली फ्रांसीशियम का, क्योंकि वो आपका सेवन पीरियड में है करके, बराबर। अच्छा, और ये इस तरीके से ऑर्डर हमारा चलेगा करके कि जितना आप ग्रुप में नीचे जाते जाओगे करके आपका साइज़ क्या होता जाएगा, उतना ही बढ़ता जाएगा। अब क्या इसमें कुछ एक्सेप्शन है, क्या कोई एक्सेप्शन यहाँ पर है, वो हमको जानना है। तो देखो ज़रा ये एक्सेप्शन आप लोगों का है क्या, या फिर ये जो भी चीज़ बताई जा रही है वो क्या है करके सिंपली से उसको समझते हैं करके। पहला ये कि लेट्स इमेजिन करके आप लोगों के पास कोई एक पर्टिकुलर स्पीशीज़ है, ठीक है। अब ये पर्टिकुलर स्पीशीज़ मैं कहाँ की लेना चाह रही हूँ वो उस पर डिपेंड करता है। मैं लेना चाह रही हूँ ग्रुप नंबर थर्टीन की। अब मैं जब ग्रुप नंबर थर्टीन में आई तो ग्रुप नंबर थर्टीन में मुझे कुछ एलिमेंट्स मिले। तुम्हें याद होने चाहिए कि ग्रुप नंबर थर्टीन के एलिमेंट्स क्या हैं करके, ठीक है। ग्रुप नंबर थर्टीन में मुझे कुछ एलिमेंट्स मिले। अब ग्रुप नंबर थर्टीन के एलिमेंट्स की भी बातचीत सुन लेते हैं वो क्या है करके। तो देखो ग्रुप नंबर थर्टीन में आता है बोरॉन, बोरॉन के बाद आता है एल्यूमिनियम, राइट। अच्छा, और उसके बाद फिर कौन आ जाता है आप लोगों का, गैलियम जी ए, उसके बाद इंडियम I N, फिर थैलियम टी एल और नायोमियम, ये हो गया आपका एन एच। उतने दूर तक हमको अपनी जर्नी लेके जाने की ज़रूरत नहीं है करके। हम एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं ग्रुप नंबर थर्टीन में, हम लोगों की एक्सपेक्टेशन क्या है? एक्सपेक्टेशन ये होती है कि यार ये एलिमेंट्स तो ग्रुप के हैं और ग्रुप में जाने पे तो करके आप लोगों का आ, क्या कहते हैं वेंडर, सॉरी वेंडर वॉल कह रही हूँ करके आपका नंबर ऑफ शेल इंक्रीज होते हैं। तो हम एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि धीरे धीरे जैसे आप नायोमियम को अप्रोच करते जाओगे आपका जो साइज़ है वो साइज़ आप लोगों का क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ये हम लोगों की एक्सपेक्टेशन थी, बट रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। रियलिटी में जो आंसर आया है ना वो आंसर आप लोगों का कुछ इस प्रकार से आया है करके कि जो आपका एल्यूमिनियम होता है और जो आपका गैलियम होता है, इस एल्यूमिनियम और इस गैलियम का जो साइज़ होता है वो साइज़ आप लोगों का अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आ जाता है। सोचो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो उससे डिफरेंस में आना चाहिए, तो डिफरेंस बाकी जगह अप्रॉक्सीमेशन नहीं है, सिर्फ वहीं पे उसी एक पॉइंट पे आपको वो दिख जाता है करके कि ये वाला जो साइज़ है आप लोगों का कैसा आ गया, अप्रॉक्सीमेट आ गया। अब what is the reason behind this logic कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, एल्यूमिनियम और गैलियम का जो ये साइज़ है ये क्यों आ, आ गया करके। तो देखो बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है।
एल्यूमिनियम आपका जो एटॉमिक नंबर है, if I am talking about aluminium, तो एल्यूमिनियम का जो एटॉमिक नंबर है value of Z is equal to 13। अगर मैं इसका कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो configuration will be one S two, two S two और टू पी सिक्स और छः सात आठ नौ दस हो गए, थ्री एस टू और थ्री पी थ्री, ये मान लो इसका कॉन्फ़िगरेशन है। तो एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ एल्यूमिनियम में ये है कि इसके पास कोई भी डी इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व नहीं है, बराबर, इसमें कोई भी डी इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व नहीं है। But if I am talking about gallium, so gallium का एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा? ठीक है, आप ऑलरेडी 13 पे हो, आप जब नीचे जाओगे तो आपको उसमें कितना जोड़ना पड़ेगा, 18। आपको 18 जोड़ना है क्या? हाँ, तो 18 जोड़ना पड़ेगा। तो 18 आप जोड़ दो, 13 और 18 कितने हो गए आपके पास, 31। तो इसका Z बराबर कितना है, 31। अगर मैं इसके कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो one S two, two S two, उसके बाद टू पी सिक्स भी आएगा, थ्री एस टू भी आएगा और थ्री पी सिक्स भी आएगा और उसके बाद फोर एस टू आएगा, थ्री डी टेन आएगा और फिर जाके आप लोगों का थ्री पी वन आएगा, नहीं not three P one, three P three आएगा करके। ये देखो, ये ऐसा। अब बताओ अब क्या करूँ मैं? तो इससे क्या दिख रहा है कि जब हम लोग गैलियम की बात करते हैं तो गैलियम में आपके पास 10 इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, ठीक है, गैलियम में 10 इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और वो 10 इलेक्ट्रॉन कहाँ पर हैं वो हमको जानना है। एक मिनट, एक मिनट, मैंने कुछ अंडा दे दिया, रुको रुको, ये मैंने अंडा दे दिया रे, four, three four S two, three D ten, four P one, sorry हाँ फोर पी आएगा, थ्री तो ऑलरेडी आ चुका है। बताओ, सोचो गैलियम में एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम, यहाँ पे अगर पहले अपन बात करें तो यहाँ पे डी इलेक्ट्रॉन है। अब तुम्हें लगेगा कि डी इलेक्ट्रॉन के होने नहीं होने से ऐसा क्या है जो आप इतने डी इलेक्ट्रॉन पे चीज़ों को आ, फोकस करके डाल रहे हो करके। वो ये है कि आपके जब डी इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं तो डी इलेक्ट्रॉन की ना एक बहुत ही बुरी आदत है। वो बुरी आदत ये है कि इन लोगों का जो शील्डिंग इफेक्ट होता है ना, इन लोगों का शील्डिंग इफेक्ट बहुत ही पुअर है। यानी कि न्यूक्लियस से अगर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन के तरफ अगर कोई फोर्स आ रही है तो वो इस फोर्स को रोक नहीं पाते उस इलेक्ट्रॉन तक पहुँचने में, मतलब नहीं पहुँच पाते, रोक नहीं पाते, इलेक्ट्रॉन से के पास, लास्ट इलेक्ट्रॉन के पास न्यूक्लियस से निकली हुई फोर्स पहुँच जाती है। तो जिसकी वजह से आप लोगों का जो जेड इफेक्टिव है, शील्डिंग इफेक्ट पुअर है, तो जो जेड इफेक्टिव है, what do you mean by Z effective, the net force field by the last electron due to nucleus, वो जेड इफेक्टिव आपका इंक्रीज हो जाता है। अब सोचो अगर जेड इफेक्टिव इंक्रीज होगा, अभी अभी हम लोगों ने फैक्टर्स अफेक्टिंग जेड इफेक्टिव में पढ़ा है, अगर आपका जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो आप लोगों का जो साइज है वो घटेगा। सो देयरफॉर वहां पे आप लोगों के due to the presence of D electron in gallium, तो उसका साइज बढ़ना चाहिए था करके, तो उस हद तक नहीं बढ़ पाता है बल्कि कम हो जाता है, एंड सच that इतना कम हो जाता है कि वो आप लोगों का जो साइज है आप लोगों को किसके, अ, बराबर दिखने लगता है, एल्यूमिनियम के। एल्यूमिनियम के साइज में कुछ नहीं हुआ, एल्यूमिनियम ने नॉर्मल बिहेवियर किया और आप लोगों का जो गैलियम है उसका साइज बढ़ना चाहिए था, but due to the poor shielding effect size बढ़ा नहीं, साइज बल्कि घट गया। एंड इतना घट गया कि हमें ऐसा लगता है करके कि देयरफॉर साइज ऑफ आप लोगों का जो एल्यूमिनियम है वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल हो चुका है साइज ऑफ किस चीज़ के, आपके गैलियम के। और इसी सेम कंसेप्ट को अभी आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ोगे by the name of d orbital contraction. So what do you mean by d orbital contraction? D orbital contraction is nothing but the decrease in size of gallium such that, ठीक है, such that it is equal to the size of aluminium. अब तुम में से हो सकता है किसी का ये डाउट आए करके कि अच्छा एक बात बताओ करके, फिर आप लोगों का ये जो डी ऑर्बिटल का कॉन्ट्रैक्शन है, ये डी ऑर्बिटल का जो कॉन्ट्रैक्शन हुआ है ये आपके उसी ग्रुप के बाकी लोगों में क्यों नहीं हुआ, यानी कि क्यों इंडियम का साइज जो है वो गैलियम के इसमें नहीं आया? बिकॉज गैलियम और इंडियम दोनों में डी इलेक्ट्रॉन्स है, देयर इज नथिंग डिफरेंट, दोनों में कंपैरिजन क्या करोगे, किस बात का करोगे, ठीक है। तो देयरफॉर करके आप लोगों को उतना कोई खास वहाँ पे डिफरेंस नहीं दिखता है। और क्योंकि पहली बार डी ऑर्बिटल गैलियम में इंट्रोड्यूस हुआ था, देयरफॉर करके आप लोगों का जो साइज है वो किस चीज़ का, गैलियम का, वो वाली चीज़ आप लोगों की आपकी अप्रोक्सीमेटली हो जाती है, या फिर कह सकते हो घट जाती है as compare to what aluminium करके। अच्छा, अब ये चीज़ कैसे वहीं होती है? नहीं, ये चीज़ वहाँ पे नहीं होती है। एक दूसरा एक्सेप्शन भी है हमारे पास। अब वो दूसरा एक्सेप्शन क्या है? देखो दूसरा एक्सेप्शन ये है। अच्छा, और एक और चीज़, ये जो ऊपर का मैंने बताया है ये सिर्फ ग्रुप नंबर थर्टीन में वैलिड है। Group number fourteen, group number fifteen, group number sixteen, group number seventeen में ये रूल मत अप्लाई करते रहना पगले समान। अब देखो दूसरा एक्सेप्शन ये है कि जब हम लोगों का फोर डी के जो एलिमेंट्स होते हैं, फोर डी के जो एलिमेंट्स का जो साइज है वो as compare to size of five D क्या होना चाहिए था करके आपका कम होना चाहिए था। ये हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये हमारी एक्सपेक्टेशन थी, ठीक है। हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फाइव डी वालों का जो साइज है करके आ, वो आप लोगों का बड़ा होना चाहिए और जो फोर डी के एलिमेंट्स हैं उनका साइज उसके कंपेयर में छोटा होना चाहिए। लेकिन जो साइज होता है फोर डी का वो क्या हो जाता है आपका अप्रोक्सीमेटली अगेन हो जाता है किस चीज़ के as compare to size of five D. ये ऐसा चेंज आपको देखने को मिलता है, ठीक है, ये ऐसा चेंज। अब आखिर ऐसा क्यों हुआ है करके, अब ये बताओ फोर डी का साइज फाइव डी के एलिमेंट्स के बराबर क्यों है? अब क्योंकि फोर डी में भी डी इलेक्ट्रॉन्स है, फाइव डी में भी डी इलेक्ट्रॉन्स है, जैसे मैंने अभी ऊपर बोला कि नहीं उतना फर्क नहीं दिखना चाहिए, तो क्यों आखिर? देखो रीज़न ये है कि आप लोगों का जो वन आपका जो फर्स्ट पीरियड है उसमें तो मात्र ऐसे इलेक्ट्रॉन है, जो आपका सेकंड पीरियड है उसमें आप लोगों के पास कौन से इलेक्ट्रॉन से करके एस और पी है। थर्ड पीरियड में एस और पी है। जो आपका फोर्थ पीरियड है, फोर्थ पीरियड में एस है, पी है, डी है। लेकिन उसके बाद जो आप लोगों का फिफ्थ पीरियड है, अच्छा फाइव डी में क्या हो गया है, ठीक है, फाइव डी में अब क्या हो गया, तो फाइव डी में भी कुछ आया है, एस इलेक्ट्रॉन आया, पी इलेक्ट्रॉन आया, डी इलेक्ट्रॉन आया। बट पहले हम लोग ना जो एक्सेप्शन है उस एक्सेप्शन को समझते हैं, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन ये पढ़ेंगे अलग से, लेकिन पहले एक्सेप्शन एक समझते हैं। वो एक्सेप्शन देखो हम लोगों का क्या है, रुको उसको थोड़ी स्पेस छोड़ देते हैं फिर उसके बाद करते हैं। देखो वो एक्सेप्शन क्या है कि जब हम लोग थ्री डी ट्रांजिशन सीरीज की बात कर रही हूँ, थ्री डी यानी कि कौन सा वाला पीरियड, आप लोगों का fourth period, I am talking about fourth period, है ना। अगर डी आपका थ्री है तो एन बराबर आपका क्या रहा होगा, चार रहा होगा। तो वहाँ पे आपके पास कुछ एलिमेंट्स हैं, कौन से वो एलिमेंट्स, आपके पास है स्कैंडियम, आपके पास है टिटेनियम, वेनेडियम, ठीक है, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, और उसके बाद अच्छा थोड़ी जगह कम पड़ गई है, रुक जाओ फिर से लिख लेती हूँ, एक ही लाइन में आ जाए तो बेटर रहेगा ना, पढ़ने में भी आसानी होगी करके। ये देखो स्कैंडियम है, उसके बाद टिटेनियम है, वेनेडियम है, और क्रोमियम है, मैंगनीज है, आयरन है, कोबाल्ट है, और निकल है, कॉपर है, और फिर जगह कम पड़ी रही है, जान दो छोड़ो, यहाँ पे जिंक है। अब हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है, ये पीरियड के लोग, these are of period, ये जो एलिमेंट है these elements are of period. अगर ये एलिमेंट्स आपके पीरियड के हैं तो आप इससे एक्सपेक्ट ये करोगे कि इनमें आप जितना लेफ्ट टू राइट जाओगे साइज उतना ही क्या होना चाहिए करके, छोटा होना चाहिए। यानी कि आप ये एक्सपेक्ट करते हो करके कि सबसे छोटा इसमें साइज किसका होना चाहिए था, जिंक का। और स्कैंडियम टू जिंक जाने पे, ठीक है, आप इसका एक्सपेक्टेशन आप लोगों की ये रहती है कि जब आप स्कैंडियम टू जिंक जा रहे हो तो स्कैंडियम टू जिंक जाने पे आप लोगों का जो साइज है, एटॉमिक साइज, वो साइज क्या होना चाहिए था, डिक्रीज होना चाहिए था। बट ऐसा नहीं होता। तो क्या इंक्रीज होता है? नहीं, इंक्रीज भी नहीं होता। तो पहले हुआ क्या, हम लोगों के पास डेटा था, डेटा से हमने ये देखा कि जब हम ये ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं करके कि आखिर स्कैंडियम टू टिटेनियम और टिटेनियम से जिंक ये पूरा जो रास्ता है इसमें हो क्या है, तो हम ये देखते हैं कि स्टार्टिंग से आपका जो एलिमेंट है स्कैंडियम, स्कैंडियम के बाद टिटेनियम, टिटेनियम के बाद वेनेडियम, वेनेडियम के बाद क्रोमियम, क्रोमियम के बाद मैंगनीज, यहाँ तक तो देखो साइज आपका घट रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। स्कैंडियम से छोटा टिटेनियम, टिटेनियम से छोटा वेनेडियम, वेनेडियम से छोटा क्रोमियम, क्रोमियम से लेके मैंगनीज। हम एक्सपेक्ट क्या करेंगे कि साइज और घटना चाहिए, बट साइज और नहीं घटता है। एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्वेशन ये देखती है कि मैंगनीज के बाद, ठीक है, देखिए फ्रॉम मैंगनीज ऑनवर्ड, मैंगनीज के बाद क्या आ जाता है, मैंगनीज के बाद आप लोगों का क्या आ जाएगा, मैंगनीज ये रही ऊपर, देखो आयरन कोबाल्ट निकल, मैंगनीज के बाद आयरन, आयरन के बाद कोबाल्ट, कोबाल्ट के बाद आप लोगों का निकल, और निकल के बाद फिर कौन है आप लोगों का कॉपर। यहाँ तक हम ये एक्सपेक्ट करते हैं करके कि यहाँ पे भी साइज डिक्रीज होना चाहिए था, यहाँ पे भी साइज डिक्रीज होना चाहिए था, बट ऐसा नहीं होता। अब साइज डिक्रीज नहीं हो रहा है।
अब साइज इंक्रीज होना शुरू हो रहा है, सॉरी कांस्टेंट रहना शुरू हो रहा है। अब आप लोगों का जो साइज है अब वो क्या होने लग रहा है, कांस्टेंट रहना शुरू करता है। सोचो कांस्टेंट, ये एक अलग ही फैक्ट आ गया है, है ना, या तो इंक्रीज होता है या तो डिक्रीज होता है, लेकिन नहीं, अब साइज आप लोगों का क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। और कांस्टेंट रहने के बाद अब देखो क्या हो जाता है, अब उसके बाद ये होता है कि कॉपर के बाद आता है आपका फिर जिंक, और जिंक तो आखिरी डी इलेक्ट्रॉन है, उसके बाद तो फिर वापस से पी ब्लॉक शुरू हो जाएगा। तो अगेन यहाँ पे आप लोगों का क्या हो जाता है, साइज जिंक में इंक्रीज हो जाता है। यानी कि ग्राफ कुछ ऐसा है कि पहले आप लोगों का एटॉमिक साइज डिक्रीज हुआ, फिर उसके बाद फॉर सम, अ, पीरियड वो कांस्टेंट रहा और उसके बाद वो इंक्रीज हुआ। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है, हमें ये चीज़ निकाली है, मतलब फैक्ट्स हमने निकाले हैं, एक्सपेरिमेंटल डेटाबेस हमने निकाला है, और बाद में अब हम उसका रीज़न एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखो वो क्या है उसका रीज़न। आप लोगों का जो कॉपर और जिंक होता है, कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन डी टेन होता है और इस, अ, जिंक का कॉन्फ़िगरेशन भी डी टेन होता है। यहाँ पे आपका जो स्कैंडियम, टिटेनियम, वेनेडियम है, इन लोगों का कॉन्फ़िगरेशन डी वन होता है, डी टू होता है और डी थ्री होता है। अब इसमें जो आपका मैग्नीज है, सॉरी क्रोमियम है, इसका डी फाइव होता है, मैग्नीज का भी डी फाइव होता है, आयरन कोबाल्ट का डी सिक्स होता है, डी सेवन होता है और डी एट होता है। ये इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन होते हैं हम लोगों के पास, है ना। तो अभी तुम ये देखो, खुद इमेजिन करो, मैं डी की बात कर रही हूँ, डी मतलब कितने डब्बे, पाँच डब्बे। अब अगर स्कैंडियम में एक ही डब्बे में एक ही इलेक्ट्रॉन है, यानी कि यहाँ पे number of unpaired electrons N O U P कितना है, एक है। फिर बाजू में टिटेनियम में डी टू है, तो अब आपका एन ओ यू पी यानी कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, दो। अब इमेजिन करो डी थ्री है, यानी कि तीन डब्बे, तीनों डब्बों में एक एक इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, तीन हो गए। क्रोमियम में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं आपके, पाँच हैं। मैंगनीज में सॉरी छः हैं, क्योंकि एक फोर एस भी तो है। अच्छा, और इसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, पाँच हैं। लेकिन डी सिक्स से इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग स्टार्ट हो जाती है, है ना। डी सिक्स यानी कि आयरन वाले पार्ट से आप लोगों के इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं कितने, चार। यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे, तीन। यहाँ पे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाते हैं, दो। एंड फाइनली यहाँ पे जीरो और यहाँ पे जीरो, क्योंकि डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है ना, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स तो है ही नहीं करके उसमें, बराबर है। तो अब होता कैसा है कि जैसे जैसे स्कैंडियम से आप मैग्नीज में मूव करते हो तो आपका जो सबशेल है, डी सबशेल, उसमें डी सबशेल के अंदर में क्या है, ऑर्बिटल्स है। तो when you move from scandium to manganese, uh, magnesium, ठीक है, इसका रीजन हम लिखते चलते हैं कि जब हम लोग फ्रॉम स्कैंडियम टू आप लोगों का मैग्नीज जाते हैं तो जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, वो फिल होता है, लेकिन किसमें फिल होता है, डी सबशेल के अंदर पाए जाने वाले डिफरेंट ऑर्बिटल्स में, यानी कि अलग अलग ऑर्बिटल्स में। डी वन अलग है, डी टू अलग है, डी थ्री अलग है, डी फोर के लिए अलग अलग है। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन अलग अलग रह रहे हैं तो देयरफॉर जो रिपल्शन होता है, किसके बीच का रिपल्शन होता है, बिटवीन इलेक्ट्रॉन्स, वो इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाता है आपका डिक्री मतलब कम हो जाता है।
अब इलेक्ट ये मेरे नीचे का जो एरो है, ठीक है, ये मेरा एरो डिक्रीज का है, तो ये जो रिपल्शन है वो आपका डिक्रीज हो जाता है। अब क्योंकि रिपल्शन डिक्रीज हो जाता है तो इसकी वजह से आप लोगों का जो जेड इफेक्टिव है अप टू मैंगनीज, ये जेड इफेक्टिव आपका क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। और क्योंकि उसके बाद अगर ये हो गया तो देयरफॉर आप लोगों का जो साइज है वो क्या होने लगता है, डिक्रीज। लेकिन आखिर मैंगनीज के बाद ऐसा क्या हुआ, तो मैंगनीज के बाद आपके जो पेयरिंग शुरू हो जाती है, ठीक है, आफ्टर मैंगनीज आपके जो इलेक्ट्रॉन है, इन इलेक्ट्रॉन की जो पेयरिंग होती है वो पेयरिंग क्या हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है, है ना। और उसके बाद आप लोगों का जो, क्योंकि पेयरिंग स्टार्ट हो जाती है तो पेयरिंग स्टार्ट होने की वजह से अब दो चीज़ें होती हैं कि जो आपके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो डिक्रीज होने लगते हैं ना। अच्छा, उसके अलावा जो आप लोगों का नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर एक मिनट हाँ, डिक्रीज हो रहे हैं तो वहाँ पे जो मेटल और मेटल के बीच की जो बॉन्डिंग है, ठीक है, वो भी आपकी डिक्रीज होने लगती है, मेटल मॉन्डल की बॉन्डिंग, जिसकी वजह से आप लोगों का अट्रैक्शन घटने लगता है। और क्योंकि आपका अट्रैक्शन घटने लगता है तो आपका जो साइज़ है वो साइज़ क्या होना चाहिए था, बढ़ना चाहिए था, लेकिन ऐसा तो होता नहीं है। अब ऐसा ये होता है कि जब आप लोगों का इलेक्ट्रॉन पेयरिंग स्टार्ट हो गई तो इलेक्ट्रॉन के पेयर के स्टार्ट होने की वजह से, ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच का क्या होता है, रिपल्शन बढ़ जाता है। एक ही ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन को रखे हो तो दोनों इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्शन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। सो देयरफॉर करके आप लोगों का अप टू कॉपर, ठीक है, अप टू कॉपर करके, ठीक है, बल्कि अप टू कॉपर नहीं, बल्कि मेरे को उसको ऐसा रखना चाहिए करके, निकल रखना चाहिए करके, इस चीज़ को निकल कर दो, इसको यहाँ पर को करेक्ट कर लेते हैं। ये चीज़, अरे रुको रुको रुको, हम्म, ये चीज़ ऐसी करो करके, ये ऐसी यहाँ कहीं पे अपना कॉपर रखो आप, यहाँ कहीं पे, ठीक है। तो अप टू निकल आप लोगों का क्या हो जाता है, सॉरी अप टू कॉपर ये निकल वाली चीज़ क्या हो जाती है, आप लोगों का जो जेड इफेक्टिव है वो जेड इफेक्टिव क्या रहता है आपका, ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहता है, और देयरफॉर आपका साइज भी कांस्टेंट रहता है करके। लेकिन जब हम लोग उसको क्रॉस कर जाते हैं, किसको, मैंग निकल को, यानी कि आफ्टर निकल, तो निकल के बाद क्या बचता है, दो ही बचते हैं, कॉपर एंड जिंक। तो कॉपर एंड जिंक में क्या होता है, अगेन वही चीज़ होती है, वहाँ पे भी इलेक्ट्रॉनिक जो रिपल्शन है, जैसे कि पहले वाले तीन केसेस में बढ़ा था, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ एक दिक्कत है, ठीक है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन आप लोगों का डोमिनेंट हो जाता है, डोमिनेटिंग फैक्टर बन जाता है, और डोमिनेटिंग फैक्टर बनने की वजह से यहाँ पे जो आपका जेड इफेक्टिव है वो जेड इफेक्टिव क्या हो जाता है आप लोगों का डिक्रीज, और डिक्रीज होने की वजह से देयरफॉर यहाँ पे साइज क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है करके। बस अब ये एक और एक्सेप्शन देख लेते हैं, फिर इस चीज़ को अभी के लिए एक ओवर करते हैं, फिर कल आगे इसके क्वेश्चंस के साथ हम कंटिन्यू करेंगे। जब आप थ्री डी से फोर डी में जाते हो, जब आप फोर डी से फाइव डी में जाते हो, तो आप ये एक्सपेक्ट करते हो, एक मिनट यहाँ लिख देती हूँ मैं, साइज ऑफ थ्री डी, आपकी एक्सपेक्टेशन होती है ये ऑर्डर चलना चाहिए, बट रियलिटी इस तरीके से चलती है कि जो साइज ऑफ थ्री डी होता है ठीक है, जो आप लोगों का थ्री डी का साइज़ होता है वो थ्री डी का साइज अभी एग्री कि फोर डी से कम होता है, बट फोर डी और फाइव डी का साइज होता है अप्रॉक्सीमेटली इक्वल हो जाता है। ऐसा क्यों? तो इसका रीज़न देखो इस तरीके से समझोगे कि लेट से आपके पास थ्री डी पीरियड है, आपके पास फोर डी पीरियड है, आपके पास फाइव डी पीरियड है। जब आप थ्री डी से फोर डी में मूव करते हो तो थ्री डी से फोर डी में मूव करते वक्त क्या होता है आप लोगों का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि थ्री डी में भी डी इलेक्ट्रॉन है, फोर डी में भी डी इलेक्ट्रॉन है, फाइव डी में भी डी इलेक्ट्रॉन है। फिर क्या हो गया? वो ये है कि थ्री डी में डी इलेक्ट्रॉन्स है, चलो है, जब आप थ्री डी से फोर डी में जाते हो उसमें भी डी इलेक्ट्रॉन्स है, इसमें डी इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी डी इलेक्ट्रॉन है, और उसके बाद इसमें फाइव डी में डी इलेक्ट्रॉन्स भी हैं और साथ ही साथ में एफ इलेक्ट्रॉन्स भी हैं। अब तुम्हें तो पता है कि एफ इलेक्ट्रॉन्स का जो शील्डिंग होता है वो बहुत ही पुअर शील्डिंग होता है, बहुत ही पुअर शील्डिंग। तो पुअर शील्डिंग होती है वहाँ पे फोर एफ की। So because of poor shielding जो आपका जेड इफेक्टिव है लास्ट इलेक्ट्रॉन के प्रति, वो जेड इफेक्टिव आपका क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। क्योंकि जेड इफेक्टिव इंक्रीज हो जाता है तो देयरफॉर उनका जो साइज है डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, उनका साइज क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, और इतना डिक्रीज होता है कि वो फाइव डी के क्या आ जाता है, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आता है करके, है ना। क्योंकि फाइव डी में लैंथेनम के बाद जो कि चौदह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एफ ऑर्बिटल में एंट्री लेते हैं। When they enter into F orbital there is very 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 poor shielding effect, और इसीलिए लैंथेनम से लेके हाफेनियम तक वहाँ पे फोर्टीन प्रोटॉन्स बढ़ते तो हैं, लेकिन उसकी वजह से जेड इफेक्टिव बढ़ता है, उसकी वजह से उसका साइज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल आ जाता है। इसी को हम लोग कहते हैं लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, जो कि ये आप लोगों के फाइव डी सीरीज में हुआ है। फाइव डी सीरीज यानी कि सिक्स पीरियड, और वो भी लैंथेनम वाले एलिमेंट के बाद में हुआ है। So therefore we called it as lanthanum, क्या कहते हैं, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, अच्छा अब इसमें एक एक्सेप्शन है, इस एक्सेप्शन को थोड़ा सा मैं यहाँ लिख रही हूँ कि ये इकलौता एक्सेप्शन है। ये वो एक्सेप्शन ये है कि we know that कि जो आपका स्कैंडियम है, स्कैंडियम का साइज छोटा होना चाहिए किससे, आप लोगों का उसके जो नीचे आता है। अब ये रट लेना कि स्कैंडियम के नीचे कौन आता है, इसे पीरियोडिक टेबल रटा हुआ होना भी ज़रूरी है, ईटीरियम। अब लेकिन ईटीरियम के नीचे तो फाइव डी शुरू हो गया, तो उसका और लैंथेनम का साइज अप्रॉक्स होना चाहिए। हमारी जो एक्सपेक्टेशन होती है कि ये वाला ऐसा होना चाहिए करके, ये वाली चीज़ ये बराबर, ये हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अभी हमने रूल बनाया ना कि फोर डी और फाइव डी का साइज अप्रॉक्सीमेटली सेम होना चाहिए, तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि अच्छा ठीक है, फिर आप लोगों का इटीरियम और लैंथेनम में भी करो फिर, बट रियलिटी ऐसी नहीं है। रियलिटी ये है कि ये वाला नॉर्मल ऑर्डर फॉलो होता है। नॉर्मल क्यों नॉर्मल ऑर्डर? अरे क्योंकि साइज इसीलिए घटा क्योंकि वहाँ पे जो नए इलेक्ट्रॉन्स थे वो एफ ऑर्बिटल में जाने लगे।
लैंथेनम में तो एफ ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन जाता ही नहीं है, देयरफॉर यानी कि सिर्फ और सिर्फ आपका जो ग्रुप नंबर तीन है उस ग्रुप नंबर तीन में किसी भी प्रकार का लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता। सिमिलरली आपका जो पीरियड नंबर सात है, जो आपका सेवेंथ पीरियड है, सेवेंथ पीरियड में भी आपको इस प्रकार की कोई एक अजीबोगरीब चीज़ देखने को मिलती है। वहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। वैसे आपका जो सेवेंथ पीरियड होता है उस सेवेंथ पीरियड में जो एक्टिनाइड्स होते हैं उनके स्टार्टिंग होती है सीरियम से। सीरियम के बाद फिर आप लोगों के बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स आते हैं। पूरे एलिमेंट्स का तो देखो मैं नाम लिख नहीं रही हूँ ल्यूटेनियम पे, बट मतलब आप लोगों का एक मिनट, ये मैंने गलत लिख दिया करके, दो मिनट रुको। हाँ, जो आपका सेवन पीरियड है उसमें सीरियम रहता है और सीरियम के बाद नहीं, सीरियम नहीं रहता, रो मिनट। हाँ, जो आपका सेवन पीरियड है उस सेवन पीरियड में आपका एक्टिनाइड रहता है ना, तो एक्टिनियम होगा, एक्टिनियम के बाद आता है फिर थोरियम वगैरह वगैरह, मतलब ए सी रहेगा, टी एच रहेगा, पी ए रहेगा, यूरेनियम रहेगा, dot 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 lawrencium L R पे हम लोग ओवर करते हैं। तो अब ये सब के सब जो है यहाँ पे फोर एफ इलेक्ट्रॉन्स है। अब अगर यहाँ पे फोर एफ इलेक्ट्रॉन्स है तो आप तो जानते हो करके कि फोर एफ इलेक्ट्रॉन्स का बहुत ही पुअर शील्डिंग इफेक्ट होता है, ठीक है, बहुत ही पुअर। तो पुअर शील्डिंग इफेक्ट होने की वजह से जेड इफेक्टिव क्या होता होगा, उस लास्ट इलेक्ट्रॉन पे बढ़ जाता होगा करके, तो देयरफॉर साइज क्या हो जाता होगा आप लोगों का, घट जाता होगा करके, है ना, साइज आप लोगों का डिक्रीज होना चाहिए, ये हम लोगों की उम्मीद थी करके। बट ऐसा ही होता है, जब आप यहाँ से यहाँ जाते हो तो आप लोगों का जो साइज होता है वो साइज आप लोगों का क्या होता है करके डिक्रीज होता है, and this is known as actinide contraction. Similarly जब तुम सिक्स पीरियड में हो तो सिक्स पीरियड में भी यही चीज़ होती है, बराबर, सिक्स पीरियड में भी आप लोगों को यही चीज़ देखने को मिलेगी। दो मिनट है, ये पेज ऊपर नीचे हो गए, उसको ढूंढ लेते हैं किधर है हमारा पेज। हाँ, अब आ जाते हैं हम लोग बातचीत में सिक्स्थ पीरियड की। तो सिक्स पीरियड में भी आप लोगों के पास लैंथेनाइड सीरीज में बहुत सारे एलिमेंट्स होंगे, स्टार्टिंग फ्रॉम सीरियम, ठीक है, तो लेट्स से आपके पास सीरियम है, पी आर है, फिर एन डी है, पी एम है, ठीक है, एस एम है, ई यू है और जी डी है, टी बी है, ये सब dot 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 तुम लिखते रहना आगे। इसमें से बस मुझे तुम्हें एक फैक्ट बताना है, ये जो तुम लोगों का एस एम के बाद ये जो आता है आपका एलिमेंट ई यू, ठीक है, यूरोपियम, ये आप लोगों का इन सारे एलिमेंट्स में लार्जेस्ट है करके, ये लार्जेस्ट अमंग ऑल एलिमेंट्स क्यों है, जब हम लोग डी ब्लॉक पढ़ेंगे तब इस चीज़ को फिर से देखेंगे, बट अभी के लिए इसको याद रखो, लार्जेस्ट अमंग ऑल एलिमेंट्स। इसके साइज तो डिक्रीज, मतलब क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए था, तो डिक्रीज ना होता है, इसका जो साइज है वहाँ पे क्या हो जाता है, बल्कि ज़्यादा हो जाता है। सिमिलरली अगर ये वाली चीज़ आपके सिक्स पीरियड में हुए तो सिक्स पीरियड में इसी साइज़ के डिक्रीज को ड्यू टू आपका एफ वालों को, इसको हम लोग कहते हैं लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, और अगर ये मान लेते हैं आपके सेवन पीरियड में हो रही है तो इसी चीज़ को आप लोग क्या कहोगे, एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, दोनों जगह ये चीज़ सेम है करके, बराबर, एक हो गया लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन और एक हो गया आप लोगों का एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन। फिर अभी हम लोग इस चीज़ को यहाँ ओवर करते हैं, कल हम लोग आयोनिक रेडियस वाले टॉपिक से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है।